हेलो my YouTube family, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं नई recipe khaman dhokla. एक ही बार में कैसे परफेक्ट बनाया जाता है, बहुत ही आसानी से घर पे आसानी से आप बना सकते हो बेसन और दही से, और बहुत ही टेस्टी लगेगा। एक बार आप घर पे बनाएँगे तो बाज़ार से लाना भूल जाएँगे, तो एक बार ज़रूर से ट्राई करें। रेसिपी शुरू करते हैं। तो इधर हमने मिक्सर जार लिया है, इसमें दो चम्मच हम पहले शक्कर डाल देंगे, दो छोटा चम्मच, इसमें वन पिंच हींग डाल देंगे और तेल डाल देंगे दो बड़े चम्मच। तेल डालने से जो मॉइस्चर बहुत अच्छा बना रहता है। दही डाल देंगे हाफ कटोरी। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, दो चम्मच के करीब। दही वाले कटोरी से हमने लिया है, बाकी एक्स्ट्रा पानी साइड में रख देंगे हम। अब इसको हम मिक्सी में चला के एक पतला सा बैटर तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने इसको पीस लिया है। अब हम इधर एक मिक्सिंग बॉल लेंगे और इसमें हमें एक कटोरी हमने बेसन लिया है। आप मेजर आप कोई कटोरी छोटा बड़ा ले सकते हैं। तो अब हमने जो इस बैटर को बना के रखा है दही वाला, दही शक्कर और तेल का, उसी से हम मिश्रण तैयार करेंगे। तो बेसन में अच्छे से डाल के हम इसको मिक्स करेंगे। तो अब इससे अच्छी तरह से देखिए हम मिक्स करेंगे। तो अभी भी बैटर हमारा गाढ़ा है, तो पहले हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें, ताकि कोई लम्स ना रहे, गुठली ना रहे। अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा वन चौथाई चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे। ज़्यादा हल्दी पाउडर नहीं डालेंगे, नहीं तो ऊपर से लाल लाल दिखने लगता है। अब जो बचा हुआ पानी है वो हम डाल देंगे। पानी एक हिसाब से डालना है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बराबर हो गई है, परफेक्ट हमारा बनके तैयार हो गया है घोल। अब इसको हम साइड में रख देंगे सेट होने के लिए। इसको कवर करके हम साइड में रख देते हैं। अब इधर हम एक टोप लिया है हमने बड़ा, और उसमें एक कटोरी रख के, आप जाली वाला अगर कोई बर्तन है उसको रख सकते हैं। अब इसमें रख देते हैं उबाल आने के लिए। इधर हमने जिसमें हमें dhokla बनाना वो बर्तन ले लेंगे हम। तो इसमें हम तेल अच्छी तरह से चारों तरफ तेल को लगा देंगे बर्तन में, कंटेनर में अच्छे से। आप चाहे तो केक का कंटेनर है वो भी ले सकते हैं। अगर आपके पास कुकर वाला टिफ़िन है तो उसमें भी बना सकते हैं, कोई थाली है तो उसमें भी बना सकते हैं बारी वाली। तो देखिए हमारा बैटर अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसमें हम एक पैकेट इनो का डालेंगे, यानी एक बड़ा चम्मच इनो डाल देंगे।
आप इनो के जगह आधा चम्मच बेकिंग पाउडर भी डाल, बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, बेकिंग पाउडर नहीं। बेकिंग सोडा खाने वाला सोडा जो ऊपर से हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि एक्टिव हो जाए। अब इसके एक तरफ़ से हम इसको अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। देखिए इसमें एकदम बबल से आ गए हैं। अब हम बिल्कुल भी देरी नहीं करना, तुरंत हमें इसको कंटेनर में डालना है। अच्छे से हम सारे बैटर को कंटेनर में डाल देंगे। इसको थोड़ा सा हम डैप करेंगे। अब इधर देखेंगे ढक्कन हटा के टोप में तो पानी हमें हमारे अच्छा भाप बन चुका है, उबाल आने लग गया। अब हम इसको रख के इसको हम कवर कर देंगे। बीस मिनट तक इसको हम ऐसे ही पकने देंगे। तो देखिए बीस मिनट हो गए, बीच में हम बिल्कुल नहीं ढक्कन हटाएँगे। टाइम एकदम सेट करके रखना है बीस मिनट। तो बीस मिनट हो गए हैं, देखिए हमारा परफेक्ट हो गया, बिल्कुल चाकू साफ निकला है। इसको हम चेक कर लेंगे। तो अब इसको हम निकाल देंगे, गैस को बंद कर देंगे हम। इसको साइड में निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। तो देखिए कितना अच्छा फूल के बन के तैयार हुआ है। अब इधर हम इसका एक तड़का तैयार करेंगे ऊपर से डालने के लिए। तो दो चम्मच हम तेल डाल देंगे। हमने तड़का पैन लिया है, इसमें एक चम्मच हम राई डाल देंगे भर के। तो राई चटकने लग गई है तो इसमें दो हरी मिर्च हमने ऐसे बीच में से कट करके लिया है। अब करी पत्ता, आठ दस करी पत्ता डाल देंगे, इसको चला लेंगे। अब इसमें हम पानी डाल देंगे तो पानी हमने आधा कप लिया है। अब ना, शक्कर डाल देंगे एक चम्मच और थोड़ा सा नमक डाल देंगे साथ में। अब इसको अच्छे से हम पका लेंगे दो मिनट, एक उबाल आने तक। तो देखिए चीनी घुल चुकी है, हमारा चाशनी वाला पानी तैयार हो गया है, मीठा पानी तड़के वाला। इसमें ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। तो बैटर भी हमारा ढोकले का ठंडा हो गया है। जब तक चाशनी थोड़ा ठंडा होता है, हम इसको कंटेनर में से निकाल लेंगे अलग बर्तन में। इसको पहले चाकू से चारों तरफ़ घुमा के इसको ढीला कर देंगे। अब ऊपर से हम डैप करके इसको निकाल लेंगे। तो देखिए आसानी से निकल गया। देखिए कितना स्पंजी और कितना जालीदार हमारा dhokla बनके तैयार हुआ है। आप मेरी तरह से बनाएँगे तो एक ही बार में परफेक्ट dhokla घर पे आराम से बना सकते हैं।
तो इसको हम अपने, आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा जैसा कट करना चाहे कट, काट के ले सकते हैं। तो देखिए हमने दो दो इंच के बैच में हमने काटा है। अब इसके ऊपर हमने जो तैयार किया है, हमने चाशनी वाला पानी वो हम डाल देंगे, राई वाला, तड़के वाला। इसको अच्छे से हम डाल देंगे ताकि अंदर तक चला जाए ढोकले में। ऊपर से धनिया डाल देंगे गार्निश के लिए। हमारा सर्व करने के लिए dhokla तैयार हो गया है। इसको चटनी के साथ खाइए, लाल चटनी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आपको एक निकाल के मैं दिखाती हूँ कितना स्पंजी हमारा dhokla बनके तैयार हुआ है। देखिए कितना फूला फूला बना है। आपको अगर मेरी ढोकले की recipe अच्छी लगती है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और आप ज़रूर से ट्राई करें, घर पे बनाएँ और बताएँ कि कैसा बना है आपका। आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप तक सबसे पहले पहुँचे। Like, comment, share.